जैसे person number 1 आपको दिया है कि निम्लिकित संख्याओं का HCF ग्याद करने के लिए юकलीड विभाजन एल्गोरिथम का प्रियोग कीजिए एल्गोरिथम का प्रियोग करके आपने क्या निकालना है? HCF निकालना है तो सबसे पहले आपको मैं Euclide Vibhajan Algorithm के बारे में बताऊँगा देखिए Euclide Vibhajan Algorithm क्या होता है Euclide Vibhajan Algorithm देखिए यह होता है A equal B Q plus r और यहां पे A का मतलब क्या होता है A का मतलब होता है भाज्या B का मतलब होता है भाजक क्याउ का मतलब होता है भागफल और R का मतलब होता है सेसफल और आज हम आपको Euclid विभाजन अल्गोरिथम की मदद से HCF करना सिखाएंगे ये जो मैंने आपको बताया है बोती महतपूरण आपके लिए है कि Euclid विभाजन अल्गोरिथम को हम कैसे परदसित करते है A इक्वल B Q पलस R के यहाँ पे मैंने आपको बता दिया A इक्वल क्या है भाज्य है B इक्वल क्या है भाजक है Q इक्वल क्या है भागफल है और R इक्वल जो है वो है सेसफल देखे अब हम अपने Question की तरफ चलते है और Question No.1 के Part No.1 में क्या कह रहा है कि Euclid विभाजन का प्रियो करके 135 और 225 का आपने LCM Sorry HCF निकालना है देखे 135 को बहार लेंगे और 225 को अंदर लेंगे और यहाँ पे देखे 135 को डिवाइड देखे 135 से डिवाइड करना है 225 को यानि कि भाग करना है 225 को किस से? 135 से देखे नॉर्मली हम भाग करेंगे और देखे 135 का पाड़ा यदि हम गिनते हैं तो 1 पे और 135 दूनी होता है 270 कैसे भाईया? 135 गुणा में 1 बराबर होता है 135 135 गुणा में दो जो होता है वो होता है 270 अब आप ध्यान से देखे ये 225 जो है बहुत ही छोटा है 270 से तो इसलिए ये एक पे जाएगा तो हम यहाँ पे लिखेंगे 135 एकम 135 यहाँ पे 0 12 में से देखे दो में से तो जानी सकता 3 तो इसलिए हम यहाँ से एक हासिल लेंगे तो यह होगा 12 12 में से 3 गए 9 और यहाँ पे 1 1 में से गई 0 अब यहाँ पे देखे कोई उपर statement बची उपर कोई भी रकम नहीं बची हुई है इसलिए हम क्या करेंगे इस 135 को अंदर डाल लेंगे क्यानी का मतलब है कि जब सीधी उंगली से गीना निकले तो जिस तरह सीधी उंगली से गीना निकले तो टेडी करनी पड़ती है उसी तरह जब सीधी भागना जाए तो हमें टेडी भाग करनी होगी तो यहाँ पे देखे अब इस चीज को हम बूल जाएंगे अब यहाँ पे 90 और 135 नबबबब से 135 को भाग करना है कैसे 90 का आड़ा 1 से गिनेंगे 90 90 को 2 से गिनेंगे 180 अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि 180 जो है 135 से बहुती जादा है तो अब हम यहाँ लेंगे एक पर 90 एकम 90 यह बचा आपका पांच तेरा तीन मिसनों तो जाएगा नहीं तो इससे एक हासिल लेंगे और जगा 13 तेरा मिसन हो गई 4 और उपर देखे कोई भी रकम नहीं बची तो इसलिए हम क्या करेंगे जब हम 90 से भाग कर रहे थे तो इसको हम 90 को अब अंदर ले लेंगे अब 45 का पारा गिनिए 45 एकम 45 45 दूनी 90 और 45 की 3 से करेंगे तो यह आजाएगा 135 तो यहाँ पर देखे 2 से आराम से जा रहा है तो 90 दून ए 45 दूनी 90 और 0 यहाँ पर सेस्फल बचेगा यह जो चीज की है हम इनको इरेज कर देंगे ठीक है अब यह देखे यहाँ पर जिससे पूरा पूरा भाग गया है उसको हम क्या ले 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 तो हमारा HCF कितना हो जाएगा 45 हो जाएगा और अब हम आपको Euclid विभाजन अल्गोरिथम लिखके दिखाएंगे यहाँ पर लिख रहा हूँ Euclid विभाजन अल्गोरिथम यह हमने लिखना है A Equal B Q पलस में R देखें A यहाँ पे सबसे पहले है 225 यानि कि किसको भाग दिया था पहले हमने 225 फिर हमने दिया था 135 को फिर हमने दिया 90 को तो 1 by 1 करके हम लिखेंगे देखे 135 की गुणा हम एक से करेंगे 135 गुणा में 1 सेशफल कितना बचा था भाई या 90 ऐसे ही हम 90 की गुणा इसमें 1 में करेंगे 90 गुणा में 1 सेशफल कितना बचा था 45 और 45 की गुणा हम 2 से करेंगे सेशफल कितना बचा 0 तो कहने का मतलब है आपको HCF पता चल गया Euclid विबाजन अल्गोरिथम से हमने HCF निकालना आपको शिकाया अब हम बात करते हैं पार्ट नमबर टू की 196 और 38,220 देखें 196 को 196 से 38,220 को आप भाग करेंगे कैसे देखें 196 एक रकम ली नहीं जा रहा दूसरी ली 38,38 भी 196 से छोटा है तो तीसरी हम लेंगे 382 196 से बड़ा है तो 196 का हम पार्ट है यहां पर लिखेंगे 196 को एक से करेंगे तो 196 आएगा और 196 को हम दो से करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 392 ठीक है और 196 को हम तीन से करेंगे तो यह आ जाएगा आपका 588 अब यहां पर देखें 382 से तो यह बड़ा है तो हम क्या लेंगे एक पे ही लेंगे 196 एक कम 196 बारा देखें दो मी से छे तो जाएगा नी तो आगे वाले से आसिल तो बारा बारा मी से छे गए यहां पर दो बच्चा दो मी से गए एक और यहां पर दो नीचे उतार लेंगे अभी हम सिद्धी ही भाग करेंगे क्योंकि उपर रकम दे रखी है तो 196 का हम पाड़ा काउंट करेंगे अब 196 को हम चार से करेंगे तो यह आपका आजाएगा भाईया 784 और यहां पर हम 196 को पांच से करेंगे यह आजाएगा 980 और 196 को हम 6 से करेंगे 196 को 6 से करेंगे तो यह आजाएगा 1176 196 को हम 7 से करेंगे 1362 और 196 को हम 8 से करेंगे 1568 और 196 को हम 9 से करेंगे 1764 और 196 को 10 से करेंगे तो 1960 अब आप ध्यान दीजिए ये 1960 जो है बहुत बड़ा है तो कितने पर जाएगा ये 9 पर जाएगा कितना आगया 1764 आगया भाईया अब देखे 12 में से 2 में से 4 तो जाएगा नी हम आगे वाली से हासिल ले लेंगे 12 12 में से 4 गई 8 यहाँ पर बचा आपका कितना यहाँ पर बचा 5 तो यहाँ पर 5 में से 6 जाएगा नी आगया वाली से आशल लेगा 15 15 में से 6 गई 9 अब यहाँ बचा 7 7 में से 7 गई 0 और 1 में से 1 गई 0 अभी भी उपर रकम दे रखी है कितनी 0 तो 0 हम उतार लेंगे और 196 को अब हम यहाँ पर देखेंगे कितने पर भाग जा रहा है यह देखें 985 पर पूरा का पूरा भाग जा रहा है 985 कितने पर 5 पर यहाँ पर बचा 0 तो HCF कितना लिखेंगे हम HCF लिखेंगे 196 HCF कितना लिखेंगे हम यहाँ पर 196 लिखेंगे और यहाँ पे भी Euclid विभाजन अल्गोरिथम का हम प्रियोग करेंगे Euclid विभाजन अल्गोरिथम मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था A equal BQ plus R अब यहाँ पे A कोन है जिसको हमने भाग दिया है कैसे दिया है 196 की गुना 195 से की और सेस्फल कितना आया भाईया 0 हमने Euclid विभाजन अल्गोरिथम भी लिख के दिखाया इसके बाद हम बात करते हैं पार्ट नंबर 3 की यह कह रहा है 255 एक बात ध्यान रखिए यदि आपको परिमे संख्या के रूप में दिया है तो नीचे वाला हमेशा बाहार होगा और उपर वाला अंदर होगा लेकिन जैसे 867 और 255 दे रखा है तो 255 बाहार होगा छोटा होने की वज़े से 867 अब यहाँ पे देखे 255 का हम पाड़ें यहां से गिनेंगे 255 की गुणा एक से करेंगे 255 255 की गुणा हम दो में करेंगे यह आएगा 510 255 की 3 से करेंगे यह आएगा 765 255 की हम 4 से करेंगे यह आएगा 1020 अब आप यहां पे देखिए बड़े द्यान से देखिए यह 867 जो है 1020 से छोटा है तो इसलिए हम 3 नंबर पे डालेंगे इसको 3 नंबर पे 765 यहां पे बचा 7 मीं से 5 गया 2 6 मीं से 6 गया 0 8 मीं से 7 गया 1 तो अब यहां पे देखिए इसकी जरूरत नहीं है तो इसको इरेज कर देंगे अब हमने उपर कोई रकम नहीं बची तो 255 को अंदर डालना पड़ेगा अब 102 का पाड़ा गिनेंगे 102 का पाड़ा एक से गिनेंगे 102 देखिए ध्यान दीजिए जैसे हमने पहले वाला कराया वैसे हम तीसरे वाला करा रहे है 102 को हम 2 से करेंगे 204 आजाएगा 102 को हम 3 से करेंगे तो यह आजेगा 306 तो 306 तो बढ़ा हो गया तो 2 से जाएगा 102 एकम 102 और 102 दूनी 204 दोसो 4 पे जाएगा पांच में से चार गया एक और यहाँ पे आपका पांच उपर कोई रकम नहीं है तो इसलिए हम क्या करेंगे 102 को ही अंदर लेंगे आप देखिए 51 क्या हम 51 की टेबल यानि की 51 का पाड़ा लिखेंगे 51 एकम 51 51 की 2 से करेंगे तो यह आए है 102 और 51 की हम 3 से करेंगे यह आएगा आपका 153 तो वो बड़ा हो जाएगा तो 102 कितने पे जा रहा है दो पे जा रहा है तो हम 102 यहाँ पे 0 बचा तो यहाँ लिखना है यूकलिड विभाजन अल्गोरिथम से यह होता है A equal B Q पलस में R A की जो वैल्यू है यहाँ पे देखिए 867 255 गुणा में 3 देखो ऐसे ही तो किया इसने 3 और सेस्वल कितना बचा 102 बचा दूसरी बारी में 255 हमने डाला कैसे वहिया 102 गुणा में 2 सेस्वल कितना आया 51 और तीसरी बार हमने 102 को डाला तो 51 गुणा में 2 पलस में सेस्वल 0 तो यहाँ पे हम HCF आपको बता दे HCF यहाँ पे होगा आपका 51 तो ध्यान दीजिए हमने Euclid विभाजन अल्गोरिथम का प्रियोग करके आपको परसन नंबर 1 करवाया है इसको बड़े ध्यान से आपने वीडियो में देखना है जो भी स्टुडेंट हमारे चैनल पर नहीं है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले खाली हमारे चैनल कर दुडेंट हमारे चैनल कर ये वीजिए हमारे चैनल को अवामारे चैनल को सब्सक्राइब झाल